नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Live. मैं हूं आपके साथ कंचन। यूं तो Bihar की राजनीति में गुटनीतियां बन रही है, गुटबाजी चल रही है और लोग अपना नया गठबंधन बनाने को तैयार हो रहे हैं, क्योंकि अगले साल जो विधानसभा का चुनाव आने वाला है। वहीं हम आपको बता दें कि जिस तरह से सीएम Nitish कुमार के साथ बीजेपी दो मुद्दों पे खरी नहीं दिखी, एक मुद्दा रहा जैसे कि जातीय जनगणना, तो दूसरा मुद्दा रहा Bihar को विशेष राज्य का दर्जा। दोनों ही मुद्दों पर बीजेपी अपने स्टैंड पे खड़ी रही और सीएम Nitish कुमार का साथ नहीं दी, जिसके बाद अब दोनों के बीच जो दरार है वो बढ़ती दिख रही है। हम आपको बता दें कि उसके बाद किस तरह से जितने भी जेडीयू के नेता हैं वो बीजेपी पे पलटवार है, तो बीजेपी के जो नेता हैं वो जेडीयू पे आए दिन पलटवार रहते हैं। हम आपको बता दें कि फिर से जो केंद्रीय, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से जो एक प्रस्ताव पारित हुआ जिसमें ये कहा गया कि लड़कियों की न्यूनतम शादी के लिए जो आयु है वो 21 वर्ष की गई, जिसके बाद जितने भी मुस्लिम नेता थे उन्होंने विरोध करना शुरू कर दिया। लेकिन जेडीयू के जो विधान पार्षद हैं गुलाम रसूल बलियावी, उन्होंने ऐसा टिप्पणी किया है नरेंद्र मोदी पे जिसमें कि उन्होंने एक तीर से दो निशाना किया है। हम आपको बता दें कि उन्होंने ऐसा बयान दिया है जिसमें वो अपना आक्रोश भी दिखा रहे हैं कि आखिर लड़कियों की न्यूनतम आयु शादी के लिए 21 वर्ष क्यों की गई है। और दूसरा, दूसरा तंज उन्होंने केंद्रीय प्रधानमंत्री पे कसा है। उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि Nitish कुमार जी ने तो Bihar में प्रजनन दर को कम करने के लिए पहले ही ये सब तरीका अपना लिया था, लेकिन अब केंद्र के तरफ से Bihar राज्य के जैसा कॉपी किया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं जो JDU विधान पार्षद हैं वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पे तंज कस रहे हैं कि वो Bihar का कॉपी करते हैं, Bihar में जो Nitish कुमार कार्यों को करते हैं उसका कॉपी किया जाता है केंद्र में। तो ये एक बड़ी बात विधान पार्षद जेडीयू के उन्होंने कहा है। और अब देखना होगा कि जिस तरह से जेडीयू के लोग बीजेपी पे पलटवार हैं और उन्हें कॉपी कैट तक भी कह दे रहे हैं, तो अब देखना होगा कि विधानसभा का जो आगामी चुनाव होता है उसमें क्या बीजेपी और जेडीयू एक साथ गठबंधन में रहती है। बहरहाल खबरों में बने रहने के लिए देखते रहें Bharat Live.
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी।
पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।